दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का एक बार फिर से हमारे येट्यूब चैनल में दोस्तों कहते हैं एक पती और पतनी की जोड़ी साथ जन्मों की जोड़ी होती है लेकिन आज के जमाने में ये जोड़ी एक जन्म ही अच्छे से टिक जाए तो बहुत होता है दोस्तों हस्वेंट बाइफ के बीच रिष्टे अच्छे होंगे या बुरे इसमें आपके आसपास की एनरजी बड़ी भूमिका निवाती है दोस्तों आपको यही कोशिश करनी चाहिए कि आपके आसपास सिर्फ पोजिटिव उर्जा अधिक हो और निगेटिव एनरजी का नामू निशान भी ना हो दोस्तों किसी भी दिन को सफल और सुख़द मनाने में सुबा का समय बहुत माईने रखता है दोस्तों चाड़क किनिती और शास्त्रों के अनुसार सुबा उटकर एदी महिलाएं अपने पती के साथ ये खास काम करती हैं तो आपके रिस्ते मधुर बनते हैं और भाग चमकता है कौन से वो काम है आईए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से लेकिन सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फिरी में सब्सक्राइब करके बिल आइकन प्रिस कीजिए आप चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों पहला पॉइंट योग जीहां दोस्तों सुबा पती के साथ योगा करने से आप ना सिर्फ फिट रहेंगी बलके आपका माइंड भी शान्त और पोजिटिव रहेगा इससे दमपती के बीच लडाई जगडे भी नहीं होंगे इसके अलाबा आप दोनों अपनी दिनचार्या में वेस्त होने के पूर्प कुछ पर साथ भी बिता लेंगी दोस्तों दूसरा पॉइंट है प्रेम दिन की शुरुवात यदि पती पतनी प्रेम के साथ करते ही तो मूड फ्रेश हो जाता है दिन बन आपके अंदर उस्सा और जोश रहता है आप अपने सभी काम एक्स्ट्रा एनरजी के साथ करते ही दोस्तों आपस में प्रेम भी बना रहता है इसलिए सुबा सुबा थोड़ा बहुत रोमांस पती पतनी को अवश्य कर लेना चाहिए दोस्तों अगला पॉइंट है भगवान को नमन जिया दोस्तों सुबा सुबा भगवान का आशिर्वा लेने से दिन की शुरुवात अच्छी होती है ये आपके शरीर में एक शकार आत्मक उर्जा का भी प्रवाह करता है इसलिए पती के साथ पूजा करना या भगवान को हाथ जोड़कर प्राम भर कर लेना अच्छा होता है दोस्तों अगला पॉइंट है सूर्य उदे के पूर्व इसनान सूर्य उदे होने के पूर्व आपको इसनान कर लेना चाहिए ऐसा करने से घर में मा लच्छमी का अगमन होता है आपके घर दर्दता नहीं आती है इसलिए आप और आपके पतिदे दोनों ही प्राता काल जल्दी इसनान अवस्य कर लें इससे आपके घर में रच्छमी आने की संबाबना बढ़ जाती है दोस्तों अगला पॉइंट है तुलसी में जल सुबा इसनाम कर यदी पती पतनी साथ साथ में तुलसी माता को जल दें तो उनकी जोड़ी सालों साल अच्छी बनी रहती है दोस्तों बेवाहिक जीवन में भी कोई दिक्कत नहीं आती है दोस्तों अब आये जान लेते हैं कि प्राताकाल पती पतनी को क्या नहीं करना चाहिए दोस्तों सुबा उड़ते ही पती पतनी को लडाई जगडा करने से बचना चाहिए दिन की शुरुआत किच किच के साथ ना करें इससे आपका पूरा दिन बरवाध हो जाएगा साथी सूरज की किरणें एदी बिस्तर पर पढ़ने लगें तो उसे छोड़ देना चाहिए सुबा अधिक देर तक सोने से घर में गरीवी और निगेटिवटी आती है सुबा के समय नशीली पदार्तों का सेबन भी नहीं करना चाहिए इसका भी आपकी लाइप में नकारात्मक प्रभाव पढ़ता है दोस्तों इसके अतरिक्त उड़ते ही जंगली जानवरों की तस्वीरें भी नहीं देखनी चाहिए आप अपने बेडरूम में किसी देवी देखता की तस्वीर ही लगाएं ताके उड़ते ही आपको उन्ही के दरसन सबसे पहले ही तोस्तों आज का वीडियो इतना ही हम आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी दोस्तों अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो किरपया इसे दूसरों के साथ शेयर करना न भूले और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब भी कर लीजिए चले दोस्तों मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई और थैंक्स पॉर वाचिंग माई वीडियो